Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने युगल जोड़ी सरकार जी की कान्हा जी के लिए वुलन ड्रेस बनाई थी। आज हम राधा रानी के लिए वुलन ड्रेस बनाएंगे। तो ये देखिए, कान्हा जी के लिए हमने धोती और ये ऊपर ड्रेस बनाई है चोली के साथ में, और ये पटका बनाया था। तो आज हम राधा रानी जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। तो राधा रानी जी के लिए ये जो ड्रेस है ये थोड़ी बड़ी बनेगी और उनका दुपट्टा भी थोड़ा बड़ा बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमने यहाँ पर 19 चेन लेकर स्टार्ट किया था, सेम हमें ये चोली इतनी सेम इसी की तरह बनानी है, बट उसमें फ़र्क ये होता है कि ये कान्हा जी के लिए हमने एक साइड कम ली थी और एक साइड ये थोड़ी चौड़ी रखी थी, वो हमें बराबर रखनी होती है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने 19 चेन ली है। 19 चेन लेने के बाद में हमें 3 चेन और लेनी है। 3 चेन लेकर ये फर्स्ट वाली 3 चेन को स्किप करने के बाद फोर्थ वाली चेन में हमें डबल क्रोशिया बनाना है। और उसके बाद में हमें ये पूरी सभी चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट करना है। इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल उसी की तरह बनेगी, बस थोड़ा सा फ्रंट पार्ट हमें उसका चेंज बनाना है। ये देखिए, हम इस राउंड को पूरा इसी तरह से बनाते हुए जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारी 19 चेन थी और हमने 3 चेन लेकर एक ये बनाया था, तो यहाँ पर ये भी एक डबल क्रोशिया काउंट हो जाएगा और 19 हमारी चेन थी। तो इस तरह से हमारे पास ये 20 डबल क्रोशिया हो गए। अब हमें क्या करना है, 3 चेन लेनी है। 3 चेन लेने के बाद में टर्न करके इस ये जो फर्स्ट वाली जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर ये चेन वाली डबल क्रोशिया आ जाएगी। अब हमें नेक्स्ट वाली चेन से हर डबल क्रोशिया के ऊपर 2 बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए, एक ये आ गई और एक में इसमें 2 बार हमने डबल क्रोशिया बनाया। इसी तरह से हमें एंड तक कंप्लीट करना है और लास्ट वाले में हमें एक बार ही डबल क्रोशिया बनाना है। फर्स्ट वाले में एक है, फिर 2 हैं, फिर 2 हैं, तो इस तरह से हमें यहाँ तक 2 2 बनाने हैं और लास्ट वाले में एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए, ये राउंड भी हमने कंप्लीट कर लिया है। इसमें हमने फर्स्ट और लास्ट में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाया है और बीच में सारे स्टिच के ऊपर हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बनाया है। अब हम 2 चेन लेंगे। 2 चेन लेकर इस वाली चेन को छोड़कर नेक्स्ट वाली चेन के ऊपर हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए हाफ डबल क्रोशिया में हम ये एक साथ तीनों स्टिच निकाल देते हैं। फिर से हमें एक बार और हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारे तीन हाफ डबल क्रोशिया हो गए हैं। इसके बाद फोर्थ वाले में हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, एक और सेम इसी में एक बार और। फिर से हमें तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से हमें ये राउंड कंप्लीट करना है, तीन बार हाफ डबल क्रोशिया और फोर्थ चेन में दो बार हाफ डबल क्रोशिया। देखिए एक दो तीन, तीन बार हाफ डबल क्रोशिया और ये फोर्थ चेन में दो बार हाफ डबल क्रोशिया, सेम इसी चेन में एक बार और। इस तरह से हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए ये राउंड भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इस राउंड में हम तीन चेन लेंगे, वर्क को टर्न करेंगे और हम ये नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हमें यहाँ पर पांच बार डबल क्रोशिया बनाना है। एक हमारी ये तीन की चेन आ जाएगी और चार हमें और बनाने हैं। ये देखिए यहाँ पर एक हमारी तीन की चेन थी और चार हमने और डबल क्रोशिया बनाए, तो यहाँ पर हमारे टोटल पांच डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब हमें दस चेन को स्किप करना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और ये इलेवेंथ वाली चेन में जाकर हमें डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए ये हमारा आर्म होल बन गया। अब हमें नेक्स्ट में फिर से डबल क्रोशिया बनाना है। अब आप ये देखेंगे कि यहाँ पर हमने पांच डबल क्रोशिया बनाए थे और दस चेन स्किप की है। इसी तरह से हमें इधर पंद्रह चेन को छोड़ देना है और बाकी बीच में सभी के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए हमारे यहाँ पर फोर्टीन डबल क्रोशिया और बन चुके हैं बैक साइड में। अब हमें ये टेन चेन स्किप करने के बाद में फिर से ये वाले पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं।
टेन को स्किप करने के बाद हमें इलेवेंथ चेन में डबल क्रोशिया बनाना है। और ये जो हमारी जो चार चेन और है, इनमें भी हमें ये डबल क्रोशिया बनाना है। तो इधर भी हमारे ये पांच डबल क्रोशिया बन जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से ये चोली की शेप बन चुकी है। आप चाहें तो एक बार अपनी राधा रानी को पहनाकर देख सकते हैं, अगर साइज़ आपको ठीक लगे। अगर कम या ज़्यादा हो तो आप फिर उसको अपने हिसाब से कम या ज़्यादा स्टिच कर सकते हैं। अब ये नेक्स्ट राउंड हमें कुछ नहीं करना है। इस राउंड के ऊपर सेम सारी चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया करते हुए ये राउंड हमें कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। गोपाल जी की चोली में हमने इसके बाद में एक राउंड और बनाया था, बट राधा रानी की चोली में हमें घेरा ज़्यादा चाहिए, तो इसलिए हम आ, ये पांच राउंड ही रहने देंगे। अब हमें यहाँ से घेरा स्टार्ट करना है। देखिए, अब हम क्या करेंगे, ये हमने दो चेन ली, दो चेन लेने के बाद में वर्क को टर्न किया। अब हमें एक चेन स्किप करनी है और नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। फिर से दो चेन लेनी है, एक चेन स्किप करनी है और नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करना है। इस तरह से हम इस राउंड को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, दो चेन एक सिंगल क्रोशिया, फिर से दो चेन, फिर से एक सिंगल क्रोशिया। इस तरह से एक एक चेन स्किप करते हुए हमें ये राउंड कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हम ये धागा कट कर देंगे, एक चेन लेंगे और हम ये धागा कट कर देंगे। ये जो हमारी राइट साइड है, हमें ये ही राइट साइड रखनी है ड्रेस की पूरी। तो अब हम ये ध्यान रखेंगे कि हमने जहाँ पर ये धागा कट किया है वही हमारी राइट साइड है। अगर आप ये लाइन बढ़ाएंगे तो आपकी राइट साइड कुछ और होगी, क्योंकि अगर आपने एक लाइन और बनाई तो ये इस साइड आ जाएगा। तो इसलिए हमें धागा यहीं से ऐड करना है। तो देखिए, हम धागा कहाँ से ऐड करेंगे। ये जो हमारा लूप बना है ये वाला, हम इस वाले लूप से धागा ऐड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने एक चेन बनाई, इसको हमने इस वाले लूप से निकाल लिया, एक चेन ली और ये धागा टाइट कर दिया। अब ये हमारा धागा ऐड हो गया है। अब हमें यहाँ से तीन चेन लेनी है। एक हमारी ये चेन हो गई, ये जो हमने अभी ली है, दो चेन और लेनी है और फिर से हमें इसी लूप में डबल क्रोशिया बनाना है। तो हम ये धागे जो है साइड में रख लेंगे साथ में ही, जिससे ये बैक साइड में फिर दिखाई नहीं देंगे। अब हमें इसी वाले लूप में डबल क्रोशिया बनाना है। दो डबल क्रोशिया हो गए, एक चेन लेनी है और फिर हमें इसी में दो बार डबल क्रोशिया और बनाना है। ये देखिए, हमने एक ये तीन की चेन ली थी, एक डबल क्रोशिया बनाया था, तो दो डबल क्रोशिया, फिर हमने बीच में एक चेन ली थी और फिर हमने ये दो बार डबल क्रोशिया बनाए थे। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा नेक्स्ट वाला लूप है ये, इसमें हमें एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से हमें ये नेक्स्ट लूप में दो डबल क्रोशिया, ये देखिए ये थोड़ा सा धागे परेशान करते हैं, बट आप ये देखेंगे फिर ये बैक साइड से दिखाई नहीं देते तो अच्छे लगते हैं, वरना बैक साइड में ये दिखते हुए अच्छे नहीं लगते हैं। ये देखिए दो डबल क्रोशिया, एक चेन और फिर से इसी लूप में दो डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट लूप में एक डबल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट लूप में दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया। इस तरह से हमें ये राउंड कंप्लीट कर लेना है। देखिए जैसे ये कली बन रही है, इस तरह से कली बनते हुए आएंगी।
ये देखिए, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस धागे को यहाँ पर कट कर देंगे। एक चेन लेंगे और धागा कट कर देंगे। अब हमें ध्यान ये रखना है कि हर बार हमें धागा कट करना है, क्योंकि जब भी हमें राउंड स्टार्ट करना है वो हमें राइट साइड से ही स्टार्ट करना है, जिससे ये कली सीधी तब भी दिखेंगी। अगर हम बैक साइड से करेंगे तो देखिए इस तरह से ये अच्छी नहीं लगेंगी, इसलिए हम यहाँ पर धागा कट कर देंगे। अब हमें रेड धागा ऐड करना है। तो देखिए हमें धागा कहाँ से ऐड करना है। ये जो हमने कली बनाई है उसमें दो डबल क्रोशिया के बाद में हमने एक चेन ली थी जिसका गैप होता है हल्का सा, तो हमें यहाँ से इसको धागे को ऐड करना है। ये हमने एक चेन बनाई, इसको हमने इस तरह से निकाला और इस तरह से ये धागा ऐड हो गया। अब एक चेन हमारी ये है, हमें दो चेन और लेनी है। फिर से हमें ये इसी तरह से बनानी है। दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया सेम इसी लूप में। अब ये जो यहाँ पर हमने जो एक डबल क्रोशिया बनाया था बीच में, इस पर हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक और इसी में से एक और। तो यहाँ पर हमारा एक ये स्टिच इंक्रीज हो गया। ये कली सेम बनेगी। अब यहाँ पर स्टिच इंक्रीज होते हुए जाएंगे। अब नेक्स्ट फिर इसमें हमें सेम इसी तरह से दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया। इस डबल क्रोशिया के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए ये राउंड भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें फिर से धागा कट करना है, चेन लेनी है और हमें फिर से ये धागा कट कर देना है। ये देखिए फिर से हमने वाइट धागा ऐड किया। सेम इसी तरह से ये कली के बीच से हमने यहाँ से धागा ऐड किया, तीन चेन ली और फिर से हमें इसमें डबल क्रोशिया बनाना है। दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया। इसको हम साथ में ही रखेंगे धागे को।
ये देखिए, अब यहाँ पर हमारा पहले एक डबल क्रोशिया था, इस रो में हमारे दो डबल क्रोशिया हुए। अब हमें क्या करना है, तीन डबल क्रोशिया करने हैं। बट आप ये देखिए कि ये हमें करना कैसे है। हमें फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया पर कोई भी इंक्रीज नहीं करना है और ये जो हमारा सेकंड वाला जो डबल क्रोशिया है, इस वाले डबल क्रोशिया पर हमें दो बार डबल क्रोशिया बनाना है, एक और सेम इसी पर दो। हमें जब भी स्टिच बढ़ाना है हमें ये लास्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर ही बढ़ाना है। फर्स्ट वाले पर एक और सेकंड वाले पर दो। अब हम नेक्स्ट रो में जब बढ़ाएंगे तो हम ये फर्स्ट टू पर एक एक और ये लास्ट वाले पर दो, इस तरह से हमें ये बढ़ाते हुए जाना है। तो देखिए अब हमें कुछ नहीं करना है, सेम इसी तरह से राउंड को कंप्लीट करते हुए जाना है और जितनी भी हमें ये ड्रेस की लेंथ चाहिए उतनी लेंथ सेम इसी तरह से एक एक स्टिच बढ़ाते हुए कंप्लीट करनी है। ये देखिए, इस वाली रो में हमें हर बार एक एक डबल क्रोशिया बढ़ाते हुए जाना है, जिससे कि ये घेरा बड़ा बनता जाएगा और जितनी भी हमें लेंथ रखनी है उस हिसाब से हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी ड्रेस बनकर रेडी है। यहाँ पर हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ राउंड बनाए हैं और आप ये देखेंगे जो हमने ये बीच में एक डबल क्रोशिया स्टार्ट की थी वो अब एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ये वाली कली हमारी आठ की बन गई है और ये हमारी सेम है। तो इस तरह से आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग ड्रेस को बना सकते हैं। आपको इसमें कम करना है तो आप राउंड कम कर दीजिए और बड़ी बनानी है तो आप इसको बड़ा बना दीजिए। अब हम यहाँ पर एक डोरी डालेंगे। तो डोरी के लिए हमें क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर हमें कुछ नहीं किया, हमने यहाँ पर एक सिंपल चेन बना ली है। जितनी बड़ी आपको डोरी बनानी है उतनी आप एक ये चेन बना लेंगे। और अब हमें क्या करना है, तीन चेन लेनी है और ये फोर्थ वाली चेन में आकर डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से इसी चेन में डबल क्रोशिया बनाना है। ये थोड़ा सा हमें लूज रखना है।
ये देखिए, एक, तीन की चेन, दो, तीन, चार, पाँच। हमें ये पांच बार डबल क्रोशिया करने के बाद में इसी के अंदर स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर देना है। ये देखिए, तो ये हमारा ये इस तरह से सर्कल बन जाता है। एक चेन लेंगे और धागा कट कर देंगे। सेम हमें दूसरी साइड भी इसी तरह से बना लेना है। ये देखिए, ये हमारी डोरी बन गई है। अब हमें इस डोरी को जहाँ से हमने ये वाइट स्टार्ट किया था, तो आप देखेंगे ये जो हमने लूप बनाए थे इनका ये गैप है, इस गैप के बीच में हमें इसको पिरोते हुए इस डोरी को डाल देना है, ये ये वाले लूप में। ये देखिए, ये हमारी ड्रेस रेडी हो चुकी है। अब हम राधा रानी के लिए स्टॉल बनाएंगे। तो स्टॉल बनाने के लिए हमने यहाँ पर क्या किया है, हमने 65 चेन ली और 65 चेन लेने के बाद में हमने पूरा 65 के ऊपर 65 डबल क्रोशिया दो बार किए, एक राउंड और फिर ये सेकंड राउंड। तो दो राउंड हमने डबल क्रोशिया करके ये इसको रेडी रखा है। अब हमें इसका बॉर्डर बनाना है। बॉर्डर हम रेड धागे से बनाएंगे, तो यहाँ पर हमें ये रेड धागा ऐड कर लेना है। ये जो हमारी फर्स्ट वाली चेन है इसके बीच से लेकर हमें ये रेड धागा ऐड करना है। एक चेन ली। अब हमें क्या करना है, ये नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाना है। फिर से नेक्स्ट में हमें एक एक बार सिंगल क्रोशिया करना है। तो हमें इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम ये इसकी साइड में आ गए हैं। यहाँ पर हमें इस तरह से डबल क्रोशिया बनाना है। ये हमारे दो राउंड थे तो जिनके दो लूप हैं, तो यहाँ पर हमें एक एक लूप में पांच पांच बार डबल क्रोशिया बनाना है। तीन, चार, पाँच, एक चेन ली और ये नेक्स्ट वाले लूप में तीन, चार, पाँच। ये देखिए, अब हमें ये जो नेक्स्ट वाली जो चेन है इसमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए, तो इस तरह से ये राउंड बन जाएगा। अब हमें फिर से इसको सिंगल क्रोशिया करते हुए लाना है और यहाँ पर हमें ये दोनों लूप में फिर से पांच पांच डबल क्रोशिया बनाकर इसको कंप्लीट करना है। ये देखिए, राधा रानी का स्टॉल बनकर रेडी हो चुका है। देखिए, ये हमारी ड्रेस बनकर रेडी हो चुकी है। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए ज़रूर कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.